इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
आपके वास्तव में करक्यूमिन से भरपूर इम्यूनिटी गमीज मैंगो में सबसे शक्तिशाली, जैवउपलब्ध और बायोएक्टिव क्योरविड करक्यूमिन होता है। ये शरीर की प्रतिरक्षा को विकसित करने और शरीर के एंजाइमों के लिए प्रतिरक्षा और सामान्य भलाई को बढ़ावा देने के लिए शरीर में मुक्त कणों को कम करने में महत्वपूर्ण कार्य करता है। हल्दी में करक्यूमिन प्रमुख सक्रिय तत्व है और ये कई चीज़ों के लिए अच्छा है। प्रमुख पोषक तत्व जिंक और vitamin C, vitamin K, vitamin E, potassium और मैंगनीज हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, जिंक प्रतिरक्षा प्रणाली पर अपने लाभकारी प्रभावों के लिए जाना जाता है और इसके एंटीऑक्सीडेंट गुणों के लिए इसकी सराहना की जाती है। दो, प्रतिरक्षा कोशिकाओं का विकास, जो एक संतुलित प्रतिरक्षा विज्ञानी और सूजन प्रतिक्रिया के लिए महत्वपूर्ण है, विटामिन सी द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है। तीन, विटामिन के एक वसा में घुलनशील विटामिन है जो रक्त के थक्के जमने, हड्डियों के चयापचय और रक्त कैल्शियम नियंत्रण में आवश्यक भूमिका निभाता है। चार, विटामिन ई सूजन से मुकाबला करता है, मुक्त कणों के प्रभाव को धीमा करता है। पाँच, पोटेशियम कोशिका और शरीर के तरल पदार्थों का एक आवश्यक घटक है जो हृदय गति और रक्तचाप के नियमन में मदद करता है। छह, मानव शरीर मैंगनीज का उपयोग एंटीऑक्सीडेंट एंजाइम सुपरऑक्साइड डिस्म्यूटेज के सहकारक के रूप में करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।